Hi friend, welcome to my channel SK Sonu tech world. Friend, आप सभी को मालूम होगा कि बिहार में जो भी यूनिवर्सिटी है सभी का सेशन लगातार पीछे चलता है। कुछ ही यूनिवर्सिटी होगा जिसका सेशन रेगुलर चलता है, लेकिन उसी में कभी-कभी एक ऐसी खबर आ जाती है जो दिल को झकझोर देती है। देखिए फ्रेंड, आप यहाँ पर देख सकते हैं JP University 2 कॉलेजों का मान्यता समाप्त हो सकता है, हाई कोर्ट का आदेश। छात्रों का अब क्या होगा, आखिर किसकी है गलती? चलिए इस वीडियो के माध्यम से हम लोग पूरी डिटेल में समझने की कोशिश करते हैं। आखिर जानेंगे ओ JP University के कौन से कॉलेज हैं जिनका मान्यता समाप्त हो सकता है। चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं।
आज हम बात करने वाले हैं Bihar D.EL.ED ENTRANCE EXAM 2022 की तैयारी के लिए बेस्ट बुक के बारे में, जो कि चाक्षु पब्लिकेशन का है। अगर आप भी तैयारी कर रहे हैं Bihar D.EL.ED ENTRANCE EXAM 2022 की और आप भी चाहते हैं कि मेरा एडमिशन गवर्नमेंट कॉलेज में हो, तो आप सभी के लिए आ चुका है चाक्षु पब्लिकेशन का ये स्टडी गाइड, जो कि नवीनतम पाठ्यक्रम पर आधारित है। इसमें आपको मिलेगा सामान्य Hindi, गणित, विज्ञान, सामाजिक अध्ययन, जनरल English, तार्किक एवं विश्लेषणात्मक क्षमता। हर पॉइंट को क्लियर करके आपको इसमें समझाया गया है। खास बात यह है कि इसमें आपको मिलेगा 3000 प्लस बहुविकल्पीय यानी कि ऑब्जेक्टिव प्रश्न विथ डिस्कशन। तो देर न करें, आज ही अपने तैयारी के लिए पढ़ें Bihar D.EL.ED ENTRANCE EXAM study guide, जिसे आसानी से आप खरीद सकते हैं। ऑनलाइन खरीदने के लिए लिंक आपको नीचे DESCRIPTION में दिया गया है, जहां से आप एक क्लिक में इसको खरीद पाएंगे और घर बैठे आप इस बुक को मंगा पाएंगे। अगर आप ऑफलाइन में खरीदना चाहते हैं तो आप अपने नज़दीकी मार्केट में संपर्क कर सकते हैं, वहां पर भी इस बुक को अवेलेबल करा दिया गया है। तो आज ही खरीदें Bihar D.EL.ED ENTRANCE EXAM study guide, जो कि चाक्षु पब्लिकेशन द्वारा जारी किया गया है।
देखिए फ्रेंड, आप यहाँ पर देख सकते हैं जयप्रकाश विश्वविद्यालय के दो कॉलेजों की मान्यता प्रथम फेज में जा सकती है। आप यहाँ पेपर कटिंग के माध्यम से देख रहे हैं। उसके आगे यहाँ पर आप समझने की कोशिश कीजिए, यहाँ पर बताया गया है बिहार के 11 यूनिवर्सिटी और एक सौ सड़सठ कॉलेजों द्वारा करीब दो सौ सतासी करोड़ की अनुदान राशि का उपयोगिता नहीं देने के मामले में हाई कोर्ट में फिर से सुनवाई की गई, जिसमें यूजीसी ने 14 कॉलेजों का लिस्ट कोर्ट को थमाया कि ये ना तो जवाब दे रहे हैं और ना ही हिसाब दे रहे हैं। इनकी मान्यता समाप्त करने की प्रक्रिया अपनाई गई है।
इस पर कोर्ट ने कहा कि इन कॉलेज और जो भी हिसाब नहीं दिए हैं उनकी सूची बनाकर मान्यता समाप्त करने का आदेश जारी करें। विदित हो कि इसमें जेपी विश्वविद्यालय और उसके अंतर्गत अंगीभूत तेईस कॉलेज भी शामिल है। फ्रेंड, आप यहाँ पर देख सकते हैं चौदह कॉलेजों में से एक दाऊदपुर के नंदलाल सिंह कॉलेज और सीवान के सरदार पटेल मेमोरियल कॉलेज शामिल है, जिसकी मान्यता प्रथम दृष्टया समाप्त करने का आदेश है। इसके अलावा और भी बकाया वाले कॉलेजों का नाम सूची में शामिल किया जाएगा। तो फ्रेंड, आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर जयप्रकाश यूनिवर्सिटी के दो कॉलेज हैं, नंदलाल सिंह कॉलेज दाऊदपुर तथा सिवान के सरदार पटेल मेमोरियल कॉलेज शामिल है। इनकी मान्यता समाप्त हो सकती है। अब छात्रों का आखिर क्या होगा? देखिए फ्रेंड, आपको घबराने की बात नहीं है। इसके पीछे भी कई से कॉलेज का मान्यता रद्द हो चुका है। मान्यता अगर किसी भी कॉलेज का रद्द होता है तो उसको दूसरे कॉलेज में शिफ्ट कर दिया जाता है। किसी भी कॉलेज का मान्यता समाप्त होगा, उसके नियर में जो भी कॉलेज होगा उसमें आपका जो एडमिशन है उसको ट्रांसफ़र किया जाता है। तो फिर आपको घबराने की बिल्कुल बात नहीं है। बस आपको यही परेशानी हो सकती है कि आपका जिस कॉलेज में एडमिशन था उसमें नहीं होकर दूसरे कॉलेज में जा सकता है, अगर मान्यता रद्द होती है तब। अगर नहीं होती है तब तो कोई बात नहीं है। तो फ्रेंड, इस तरह से आपने देखा कि कौन-कौन से कॉलेज की मान्यता समाप्त की जा सकती है। फ्रेंड, ये जानकारी आप सभी को कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी को दबाएं ताकि आने वाली और जानकारी आप सभी को सबसे पहले मिले। फ्रेंड, फिर मिलेंगे एक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।